चलिए सियासत के बाद बात करते हैं सरदी के बढ़ते सित्म की जैसे जैसे दिसम्बर का महीना आगे बढ़ रहा है वैसे वैसे पारा भी नीचे गिर्था जा रहा है पहाडों पर बर्वबारी शुरू हो गई है जमु कश्मीर के पुंच की ये तस्वीरें हैं बर्फबारी से चारों तरफ सफेद चादर से बिच गई है पेर पौधे, सड़क, सभी कुछ बर्फ की मोटी चादर से ढख चुके हैं पुंच के मुगल रोड पर बर्फबारी की वजह से तो सड़कों पर ट्राफिक ठप हो गया है गाडियों को आने जाने में फिलहाल काफी तकते हो रही थी, इसलिए रोक लगा दी गई बर्फबारी के बीच स्थानी प्रशासन सड़कों से बर्फ हटाने के काम में लगा हुआ है पहाडों पर हो रही बर्फबारी से मैदानी इलाकों में भी अगले एक दो दिन में कड़ाके की ठंड पड़ सकती है जब कश्मीर की ये तस्वीर आपको दिखा रहा है जहां पारा गिरता जा रहा है और अब सर्दी का सितम ऐसा कि हर तरफ बर्फ ही बर्फ की चादर नजर आ रही है याता यात इन इलाकों में पूरी तरह से ठप हो चुका है लेकिन अब पहाडी इलाकों में लगातार हो रही बर्फबारी की वजह से जो मैदानी इलाके हैं वहां अगले एक दो दिन में सर्दी और जादा बढ़ने का अनुमान लगाया जा रहा है पारा भी और जादा गिर सकता है